तो इट्स में एट्रिगन एंड वल्कम टू लोग एट्सक्ले माइनक्राफ्ट तो वाइल गार्ड एपिसोड फेफ पिछले एपिसोड में घर बनाया था मुझे थोड़ा सा यहां पर मैंने एक्स्टा लीव्स लगाए हैं लाइग आप चेक कर सकते हो थोड़े वह लगाए इससे काफी अच्छा यहां पर लुक सा मिल रहा था तो मैंने इसले लगाए हैं अंदर इंटीर डिजाइनिंग वगेरा भी पूरी की पूरी कर दी है तो अगर मैं अंदर जाता हूं तो यहां पर देखो टेबल चेयर्स तो हैं यह बलकनी के दरवाजें बंद कर देता हू मैंने एक प्राफ्टिंग टेबल लगाया है एक स्मोकर लगाया है कार्पेट ऑखे मैंने टू फार्नीश भी लगा दिया है वैसे थोड़े और एड गरूंगा जो होगे हमारे यहां बैट्रूम पर यहां पर देखनें यह थोड़ी थोड़ी खाली श्पेस पड़ी है तो ज़ाता है यहां पर यह देख़्ों यह ब्लू ब्लू सा यह वाला इसको कहते प्ले तो अगर मैं इसको भी तो तो दिए इट के लिए तो हमिए क्या करना है इसको घर करता हूं तो मैं इस फर्निस के अंदर डाल देता हूं अभी मेरे कोल कहां चले गए मैं नीचे रखे हैं कोल एंड यह मेरा स्टोरे सिस्टम है जिसको भी जो है मैंने फुली रेडी कर लिया यहां पे क्राफिंग टेबल है थोड़ा से सजावत रगेरा की है मैंने तो इस पर ध्यान मत लड़ेटी टाल देते हैं तो यह समेल्ट होना सब्स्क्राइब करते हैं और यह फ्मेल बेट करते हैं तो इसी के बना लिरिख रखांग स्क्राफथीissoर कराद से अ हमारे पास एक तो अगर मैं इस कहीं पर प्लेस कर सकता हूं आगर मैं पलेसीर और या कुछ भी लेता हूं तो मेरे पास ये मिक्त रहा वह भर मेरे पास सब्सक्राइब संस्र j mortgage यह दोनों लेकर चलता हूं आपके उसके उपर क्लिक कर चाहिए तो अगर आपको और लगाना है याप एक बार तोड़ना पड़ेगा एंड वापी तक अपने हाथ में लेना पड़ेगा एंड फ़िलावर विजो इसके उपर क्लिक कर दो कर दो तो देखो आप ऐसे फ्लावर भी लगा सकते हैं यहाँ यहाँ पर भी आप मेरा स्टोरेज रूम तो दे पूरा पूरा घर सजाए यहां पर मैंने फ्लावर पूर्ट रख दिये हैं तो काफी अच्छा लग रहा है मेरा घर मुझे अगर फर्नेस की जरूरत पड़ी तो मैं इस एजी में फर्नेस लगा दूँगा अभी पर मुझे इतनी जरूरत नहीं है फर्नेस की ठीक है आज मैं काफी ज़ादा इंपोर्टेंट काम करना है तो पहले मैं थोड़ा समान रखता हूं कि आज अपने लोग करने वाले हैं आज को भी सिखाएंगे स्टिप माइनिंग कैसे करते हैं सबसे थोड़े से अपने लिये कबल स्टौन हमारे पास है ज्याने पिछली बार हमने लिए थे होई हमको जरूरत नहीं अच्छे जगे पर तोड़ी करना है पसा आईरन करके आते हैं आधे हैं या आईरन की थोड़ी बहुत कमी पढ़ रही है हमारे पास तो आईरन को भी जो मैंसमेल टिंग के लिए रखतेता है तो यहां पर हमारे पास भूट हो गया कबल स्टोन हो गया फूड ले जाना है आपको फूड ले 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 लिए यह वी आइसा फूड यूज कर सकते हो आप पर यह आपको ज्यादा कुछ देता नहीं तो आप रोटन फ्लेश खा सकते हो एक एपल ले जाता हूं कर लेंगे यह सारी चीज़ें जो मैं रख देता हूं यह भी है हमारे पास फिलिंटन स्टी लेकर जा सकते हो और टोर्च कम पड़ जाते है तो फिलिंस्टन स्टी यूज कर सकते हैं तो इस बकिट भी जरूरी है तो एक बकिट भी बनाने आयम को आ जो कि तो थोड़ा का आई ले सकते हैं तो सबसे पहले मैं पानी ले लेता हूं क्योंकि आपको strip mining के अंदर काफी लावा जाके देखना को मिलेगा आपके रास्ते में तो तब अपनी bucket को यूज कर सकते हो अपने आपको बचाने के लिए तो जल्दी हम घर में चलते हैं बकेट आगे हमारे पास एंड थोड़ा बहुत और आईरन स्मेल्ट हो गया होगा तो ले ले लेते हैं ठीक है अपने लिए एक आईरन की पिक है ओके सड़ी मैंने गलती से इसको प्लेस कर दिया था तो वोटर से आपको यह तूट जाते हैं ज्यादा कुछ तूटा नहीं क्य बना लेने यह को आपको थोड़ी से टॉर्श चीत बना ले नियुक्त है थोड़ी से और बना लेते हैं आप दरी बनाले जरूद पड़ेए क्या है आप अज्यम डाइमंड्स को भी आपको बताओं आप कहसे बहुत ही ज़यादा कुछ करने की जरूद नहीं पड़े हो के तो मैं काफी रेडी हूं थोड़ सा खाना से मेल्ट करना है तो वह भी समेल्ट करके जो पका लेते हैं उनको बीड़िक है कि अब कि अब कि अब कि अब में पर सब कुछ हो चुका है स्टैवन आईरन भी लेलिया मैंने तोड़ से कवस्टोन वगएरा सब अब कुछ आगया पिकक्स वगएरा भी ले लिया ठीक है तो अब को अपने घर से थोड़ा सा दूर जाना है क्योंकि अब कि अब करना तो आपको बस नीचे बनाते वह जाना है तो आप अगर मेरे कॉर्डिनेर्स देखें तो वहां पे आ रहा है 67 अगर इदर जाऊ तो यहां पर जाना है वाई 11 पे ठीक है तो अगर आप वाई 11 पर जाएंगे तो आपको गारेगा वाई 12 का भी जो एरिया ए 11 and 10 इन टीनों के अंदर जो है आपको maximum diamonds, Spawn, M मिलते है, ठीक है maximum सबसे यहीं पर मिलते हैं तो अगर आप माइनिंग करने हैं तो आप इन तीनों इलेवन पर जब जल्दी से वाई 11 पर चलते हैं ओको तो पड़ता है पर के माइनिंग में आपको रहते हैं वहाँ पे घूमना होता है अगर कुछ मिल जाए तो वह ले लो एंड अगर नहीं मिलता तो घूमते रहो ठीक पर स्ट्रेप मैंनिंग में आपको इच एड एवरी ब्लॉक को तोड़ना पड़ता है क्योंकि आप अंडर ग्र रहेंगा माइनिंग करोगे तो यह सब तो आता ही रहेगा ठीक है पर में चीज होती है कि यहां पर आपके पास जो है एक्स्ट्रा रिसोर्सी जाते रहते हैं इंड़ फेस ऑफ कबल स्टोन सेंड ग्रेवल फ्लेंट ओके यह सारी चीज़ें भी आपके पास आती रहते हैं तो इसलिए स्ट्रिप माइनिंग को अच्छा माना जाता है काफी ज्यादा अच्छा मान जाता है पर मैंने यहां पर स्टार्टिंग में आपको बता होगा कहा था कि स्ट्रिप माइनिंग जब तक आपको एफिशेंसी पर नहीं करने चाहिए ठीक है वह मैंने इसलिए कहा था और कुछ मेरा इसके पीछे रीजन नहीं था ठीक है आप वाइसे भी टाइम लाप्स खाता वह चुका है है ठीक है एंड़ इट साइट से भी एक ब्लोग और इदर खोद लेना ओके तो आपके बाद ये जगे हाजएगी एंड़ आगे के लिए खोदना है जैसे कि एक ब्लॉक हो गया आपका ठीक है एक ब्लोक हो गा दिन दो फिर तीम चार यह फिर पाच एंड छे साथ ऐठ ब्लोग आपको आगे के लिए खोदने हैं बीच बीच में आपको डमीम पर टोर्चिस लगाते रहने है आट ब्लोग आपने आगे के लिए खोद ली है सो आपको जो है आप यहां से भी आट वाट वह दा इसा ли लॉंटा चैँ तो यहां से भी आपको ऊपर से चौन अव्पर से पूरा कहने की पतो आ cmd यहां से प्लक चोड़के है दो एक क्षूड के इसको पर अपको कर देनीह आ देना फो यह तो चोड़के इसके उपर टॉट सकते हैं तो जहा चाहां आप ने वाइवा पर ऐसे दो गड़े होना लीजे पहले एंड सघ्ण ही बना लो एक किसी हम थिक है इस सईट का हो गए जेन आपको इस साइड पर भी से पर नहीं है आपको एक बस आश्क माई द्याएंगी अब आपको यहां पर सीधा खोड़ते रहना है ठीक है लिए बीकुट को कहते हैं hanum 2019 से क्हारा है आपको असे रहे यहाँ जिसे आपको यहां पर आज पास डाइमड्स फगर आप इसली मिल जाते है ठीक है स्टेप माइनिंग जैसा मैंने बताया कि इसमें डाइमंड नहीं मिल पाते हैं अगर आपने सुना पहले टाइमलार से मैंने बोला चाहिए तो बस आपको ऐसे सीधा-सीधा खोदते रहेना है जब तक आपको डाइमंड ना बिल जाए ठीक है ए आप regularbay लगता है क्य 6, 106 फूरे और खोद है अगर अगर आपको अपने सभी के सभी खोद लिया तो आप इस रूम को एक और बढ़ा कर लो एंड थोड़े से मांपने और निकाल कि तीन और बड़ा कर दूंगा तो मेरे पास एक और मायन जा जाएंगी तो अगर मैं इसे तीन और बड़ा कर दूँए वेट बस हो गया ये अब आपको यहांसे दो ब्लॉक के टोर्स लिदा की टैसलिए को उसको उसेफे नहीं फ्लॉर के लावा वर व्लॉआ 1011 बहुशते हैं थीडियोंग सेburg अगलेगें सब्सक्राइम वहां पे आपका सारा लावा जो है obsidian में convert हो जाएगा ठीक है तो आपको ऐसे करना है तो आपके आपके बास आप आ जाती है कितने six and seven, eight mines आ चुकी है तो अब आप इजली जो है इज़र इज़र strip कर सकते हो आपके जाता हूं अगर को कब तक दाइमंड मिलते हैं ठीक है तो अगर आपको जानना है कि मुझे आज की एपिसोड में strip माइनिंग से कितने डाइमंड मिले है तो जल्दी से जाओ channel को subscribe करो अंड साथ वाले bell को all पर कर लो क्योंकि इसके बारे में मैं आपको अगले episode में बताने वाला हूं ठीक है तो जल्दी से जाओ subscribe करो and bell को all पर YouTube कर दो जिससे आपको मेरे daily videos की daily notification मलते रहेंगे ठीक होगी दूगा आपको यह एपिसोड पसंद आया होगा अगर आपको एपिसोड थोड़ा सा भी हैल्फुल लगा या थोड़ा सा भी इंजोएमेंट टाइप का लगा सो प्लीज मेक शोर टू सब्सक्राइब एंड मैं मिलता हूं आपको किसी और दिन किसी के लिए पीटाइब